अपने देश में देवी देवताओं के मंदिर तो बहुत से हैं लेकिन क्या आप जानते हैं अपने देश में एक भारतिय सेनिक का मंदिर भी है सिक्किम की राजधानी गंग टोक में जेलिप दर्रे और नाथुला दर्रे के बीच 14,000 फिट की उचाई पर बने इस मंदिर में दूर दूर से लोग दर्सन करने पहुचते हैं केवल भारतिय सेना ही नहीं चीन की सेना भी उनके सम्मान में सीसनवाती है कहा जाता है कि इस भारतिय सेनिक ने मृत्यू के बाद भी सेना की नौकरी नहीं चोड़ी सुनने में थोड़ा अजीब सा जरूर लग रहा है लेकिन यह हकीकत है भारतिय सेना के जवान उन्हें नाथुला के नायक के रूप में याद करते हैं और उन्हें बाबा की उपाधी दी है तो आईए जानते हैं सिपाही से बाबा कैसे बने हरवजन सिंग जी 30 अगस्त 1946 को पंजाब के सद्राना गाउं में जन्मे हरवजन सिंग जी 1966 को भारतिय सेना के पंजाब रेजिमेंट में सिपाही के रूप में भरती हुए इसके बाद 1968 में 23 पंजाव रेजिमेंट के साथ पुर्वी सिक्किम में तैनात हुए थे उन्हें देश की सेवा करते हुए सिर्फ दो साल ही हुए थे कि एक दुरगटना में वह सहीद हो गए दरसल जब हरवजन सिंग जी 4 अक्टूबर 1968 को खचर पर बैटकर नदी पार कर रहे थे तो वह खचर सहीद नदी में बैह गये और दो दिनों तक उनका कुछ पता नहीं चला तब उन्होंने अपने साथी सैनिक के सपने में आकर अपने शव वाली जगें बताई साथी के बताये जाने पर सैनिको ने वहां जाकर स्रव को प्राप्त किया और उनका अंतिम संस्कार किया कहा जाता है कि मृत्यू के बाद भी बाबा हरवजन सिंग अपनी ड्यूटी करते हैं और चीन की सभी गतिविदियों की जानकारी अपने साथियों को सपने में आकर देते हैं उनके प्रती सेना का भी इतना विश्वास है कि उन्हें बाकी सभी की तरह बेतन दो महीने की छुट्टी आदी सुविधा भी दी जाती है हालांकि अब वह रिटायर हो चुके हैं दो महिने की छुटी जाने के लिए ट्रेन में उनके लिए टिकट बुक कराया जाता है और तीन सैनिकों के साथ उनका समान और उनकी फोटो उनके गाउं भेजी जाती है फिर इसके पस्चाद दो महिने बाद उन्हें वापस लेने जाते हैं लोग जब भी भारतिय और चीनी सैनिकों के बीच किसी मामले को लेकर मीटिंग होती है तो हर्वजन सिंग के लिए एक चेयर अलग से लगाई जाती है उनका मानना है कि इस मीटिंग में हर्वजन सिंग भी आते हैं और मीटिंग का हिस्सा बनते हैं बाबा हर्वजन सिंग के मंदिर में उनकी तस्बीर के साथ उनके जूते और बाकी समान रखे हुए हैं। भारतिय सेना के जवान इस मंदिर की चौकिदारी करते हैं। और रोज उनके लिए कमरे में बिस्तर लगाया जाता है, उनकी बरदी रखी जाती है और उनके जूते पॉलिस करके रखे जाते हैं। वहां पर तैनाद सिपाईयों का कहना था कि सुबह जब कमरे में देखा जाता है तब उनके जूतों पर कीचर लगा हुआ होता है और उनके बिस्तर पर सिल्वटे दिखाई पड़ती हैं। मानो कोई यहां अराम करके उठा हो। भारती सेना के अलावा चीन की सेना का भी मानना है कि उन्होंने रात के समय बाबा हरवजन सिंग को घोड़े पर सवार होकर गस्त लगाते हुए देखा है। लोगों का यह कहना है कि बाबा के मंदिर में पानी की बोतल चड़ाने पर पानी की बोतल में चमतकारिक गुड़ आ जाते हैं। और इसका 21 दिन तक सेवन करने से स्रधालू अपने रोग से छुटकारा पाते हैं। भारतिय सेना और लोगों का ऐसा मानना है कि आज भी बाबा हर्बजन सिंग की यहां सुच मुपस्तिती है और वे देश की सरहत की रक्षा करते हैं ना केवल भारतिय सेना बलकि उनके बारे में जानने वाला हर भारतिय उन पर गर्व करता है